नमस्कार आप देख रहे हैं एंपी टाइम्स और स्वागत है आपका हमारी ताज़ा अपडेट में मैं हूँ आपके साथ अन्याज भारत और इंग्लेंड के वीच पांच टेस्ट माच्चों की सीरीज खत्म हो चुकी है और इस सीरीज में युवा खिलाडियों के की वर्ल्ड कप की तयारियां भी शुरू निए खबरों की माने तो बीसी सिट्वाइशन में रखा जाएगा पहले ये कंसिट्रेशन इशान किशन के लिए थी लेकिन जब उन्हें एन्वल कॉंट्रक्ट से बाहर का रास्ता दिखाया तो भारती टीम एक विकेट कीपर बल वो जुरेल ने अपनी शम्ता का पहतर प्रदर्शन दिखाया है और लंबे-लंबे छक्के मारने में भी दुमाहे जाथ ही उनकी विकेट कीपिंग स्किल की भी काफी तारी हो रही है वहीं यश्रस्वी जैसवाल को भी ओपनिंग स्लॉट के लिए लगभग-लगभग कनफर मा दिया जा सकता है बड़ी बात यह है कि BCCI को फिलाल वर्ल्ड कप की टीम चुनने के लिए अभी फिलाल डेड़ महीने का समय है लेकिन IPL के बिना पर BCCI ने साफ कर दिया है कि वो किसी खिलाडी पूर्ट नहीं चुनेंगे जिने उन्होंने पूल में नहीं रखा है जो खि जईस्वी जैस्वाल के नाम पर पूरे तरीके से विचार किया जा ज Burns कर रहा है वी फिले और विछ इसे में चेयन करता किस तरीके से इन ख्यार्डियों को रिबॉर्ड करेंगे ये देखने वाली बात होगी लेकिन इस सीरीज से कई ऐसे खिलाडियों को सीख मिली है जो खुद को गेम से बड़ा समझने लगे थे चाहे वो शुरेस अइयर हो या फिर रेशान कीज़े ऐसे में रडजी मुकाबले ना खेल पाना इन खिलाडियों को वर्ल्ड कप का का एक बड़ा कारण माना जा रहा है लेकिन द्रुपजुरेल और ये श्यस्वी जैसवाल के ये एक शांदार मौका बनकर सामने आया है अब आने वाले समय में देखना होगा कि बिसी सी आई किस तरीके से अपनी टीम को डिसाइड करती है और किन खिलाडियों को मौका इस खास अब्रेट में उत्रा है हमें देतीज इजाज़त और हां हमारे चैनल एनपी टाइम्स को सब्सक्राइब करना बिल्कुल वर्द पूलिएगा नमस्कार